Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको बहुत ही खास लक्षणों की जानकारी देंगे, बहुत ही खास लक्षण बताएंगे। ladka hone ke आपको 7 लक्षण बताएंगे कि आपके किन अंगों में दर्द रहता है और आपका बच्चा कहाँ ज़्यादा रहता है। तो दोस्तों, चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साइड में बेल आइकन बटन को प्रेस करें मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जय भोलेनाथ अवश्य लिखें और उसको शेयर भी करें। तो दोस्तों, हमारा बेटा बेटी में भेदभाव करना बिल्कुल भी नहीं है, ना ही ऐसी चीज़ों को बढ़ावा देते हैं। हमारे लिए बेटा बेटी दोनों ही एक समान है, माँ बाप के लिए दोनों ही संतान बराबर होती हैं और gender prediction करना कोई कानूनी अपराध नहीं है, इसको हर कोई कर सकता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अपनी जिज्ञासा के तौर पर ही इसको करें, क्योंकि घरेलू जो नुस्खे होते हैं उनको भी कई बार हमारी जो दादी नानी बताती हैं उनको भी फॉलो करते हैं, उनको भी करके देखते हैं, लेकिन इनको करने के बाद आप सीरियस बिल्कुल भी ना हो। आप गलत कदम उठाने के बारे में क्या होता है, कई लोग जो वही औरतें होती हैं वो सोच लेती हैं कि यही सही होगा, तो वो गलत कदम उठाने के बारे में सोच लेती हैं। तो ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें, सिर्फ और सिर्फ हमारी वीडियो को अपनी उत्सुकता के तौर पर ही देखें। तो दोस्तों, जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। पहला लक्षण कौन सा है? फाइनली जब आप माँ बनती हैं तो एक खुशी होती है, साथ साथ एक चिंता का विषय भी होता है कि एक तो हमारा बच्चा जो है हेल्दी हो, लड़का हो या लड़की, फर्स्ट टाइम जो हो रहा हो। दूसरा अगर किसी पर हो रहा हो, पहले से 2 लड़कियां हैं तो उसको एक लड़की की इच्छा रहेगी और लड़का है तो उसको एक लड़की की इच्छा रहेगी, तो इसलिए वो अपनी जिज्ञासा जो है उसकी बढ़ती चली जाती है। तो दोस्तों, जान लेते हैं पहली निशानी के बारे में। जी हाँ, पहली जो निशानी है, चौथे पाँचवें महीने पर अगर आपका बच्चा मूवमेंट कर रहा है, हलचल कर रहा है और दोस्तों आपका बच्चा ज़्यादातर राइट साइड में रहता है तो ये ladka hone का ही लक्षण माना जाता है। दूसरा लक्षण है दोस्तों, अगर आपके जो बाल हैं बहुत ज़्यादा टूटने लगे हैं, बहुत ज़्यादा रूखे रूखे से होने लगे और दो मुंह वाले जो हो जाते हैं वो होने लगे हैं, रूखापन आ गया, बिल्कुल भी सिल्कीपन नहीं रहा है, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि लड़के के टाइम पर बालों में ये चेंजेस आता है तो लड़का ही होता है। नेक्स्ट लक्षण की बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट जो लक्षण है, अगर आपको खुजली बहुत ज़्यादा होती है, आपके हाथ पैरों में खुजली बहुत ज़्यादा होती है, आपकी थाई में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, बजाइना में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, दोस्तों ऐसा माना जाता है आपकी जो आने वाली संतान है वो एक लड़का ही होगा। दोस्तों नेक्स्ट लक्षण की हम बात कर लेते हैं। अगर आपको खाने में आपको ज़्यादातर जैसे आलू हो गया, जैसे फ्रेंच फ्राई बना के खाते हैं वो आलू हो गया, टिक्की हो गई, गोलगप्पे हो गए, या ऐसी चीज़ें आपको पसंद आ रही हैं तो ऐसा माना जाता है कि आपकी जो आने वाली संतान है वो एक लड़का ही होगा। क्योंकि लड़के के टाइम पर एक चीज़ नहीं रहती है कि एक ही चीज़ खाते रहें, चटपटा, खट्टा, तीखा, हर चीज़ खाने का मन करता है। अगर आपके साथ भी ऐसा चेंजेस हो रहा है तो आप भी समझ सकते हैं कि आपकी जो आने वाली संतान है वो एक लड़का ही होगा। नेक्स्ट लक्षण की बात कर लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट जो लक्षण हमारा बड़ा ही यूनिक लक्षण है, बहुत ही खास लक्षण है। अगर आपकी रीढ़ की हड्डी में दर्द रहता है और आपके कूलों में दर्द रहता है, शोल्डर में दर्द रहता है, यानी कि बैक, पूरे बैक में पीछे आपको दर्द बना रहता है, तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। दोस्तों हमने इतने सारे लक्षण आपको बताएं, अगर आपको फिट बैठते हैं तो आप भी इनको चेक कर सकते हैं।